जय श्रीमन नारायण गुरु जी।
जय श्रीमन नारायण।
गुरु जी आपसे मेरा ये प्रश्न है कि कोई बोलता है कि जब तक सास तीर्थ ना कर ले तो बहू बेटे का तीर्थ माना नहीं जाता।
ठीक है, सास तीर्थ ना कर ले।
जी सर।
हाँ, तो ऐसा है ना कि बेटा तीर्थ यात्रा करे तो उसे पाप लगता है, परंतु बेटा अपने माँ बाप को ले जाके तीर्थ यात्रा कराए तो उसे डबल पुण्य मिलता है।
और गुरुजी अगर वो ना,
अभी अभी मैं पूरी बात कर लूँ। यदि माँ बाप यदि माँ बाप को आप घर छोड़ दें और आप तीर्थ यात्रा में निकल जाएं, बेटा बाप को छोड़ के माँ को छोड़ के तीर्थ यात्रा पर चला जाए तो अपराध होता है। परंतु यदि वो माँ बाप की आज्ञा लेकर जाता है, माँ मैं जाऊं वृंदावन, माँ कहेगी बेटा जा, पिताजी मैं जाऊं वृंदावन, पिताजी कहेंगे बेटा जा। यदि माँ बाप की आज्ञा लेकर पहले बोलो पिताजी आप भी चलो वृंदावन, माताजी आप भी चलो हरिद्वार, हम जा रहे हैं गंगा स्नान करने, आप भी चलो बद्रीनाथ। माँ से कहो, पिता से कहो, पिताजी बोले अच्छा बेटा चलो, तो माँ बाप को लेके जाओ। माँ बाप कहें अच्छा हम अस्वस्थ हैं, पाँव हाथ ठीक नहीं है, अच्छा बेटा तुम घुमाओ, तुम दर्शन कराओ, हमारे भी ठाकुर जी के दर्शन हमारी ओर से कर लेना। तो माँ बाप आज्ञा दे दें तो फिर आप वृंदावन आइए, तो उसका डबल पुण्य मिलेगा कि आप माँ बाप की आज्ञा लेकर के आए हैं। अब माँ बाप की इच्छा है कि मैं भी वृंदावन जाऊँ, पर बेटा बिना बताए चुपके से चला आया। भाई बेटा को अपने माँ बाप को तीर्थ कराने का पुण्य मिलता है, है ना। या फिर तीर्थ में आप आए तो उनकी आज्ञा लेकर आए, ये ऑप्शन है।
धन्यवाद गुरुजी।
आपके साथ क्या है, बता के आए हो कि नहीं अपनी सास को?
जी गुरुजी।
आज्ञा लाए हो?
जी गुरुजी।
ठीक है फिर।
सास तैयार नहीं थी गुरुजी आने के लिए।
हाँ, तो आप बहुओं का धर्म है कि अपनी सास को भी बोला करो, माँ जी चलो आप भी वृंदावन चलो, आप भी अयोध्या जी चलो, आप भी जगन्नाथ जी चलो। वो ना आए, अस्वस्थ हैं इत्यादि कोई प्रॉब्लम है तो आप आज्ञा लेके आए, माँ जा रहे हैं आज्ञा दीजिए, तब पुण्य है। किसी अब उनकी अब मेरी इच्छा है, है ना। अब जैसे मैं भूखा बैठा हूँ, आप मुझे रोटी ना खिला के कुत्तों को रोटी डाल रहे हैं, खुद के घर के लोग भूखे हैं और कुत्ते लड़ूगा खा रहे हैं, तो ये अपराध हो जाएगा, है ना। पहले घर वालों को भी तृप्त करिए, फिर सबको तृप्त करिए। ठीक है।
गुरुजी जय श्रीमन नारायण।
हम्म जय श्रीमन नारायण।
गुरुजी हम चरखी दादरी डिस्ट्रिक्ट से आए हैं और आपके प्रवचन हम रोजाना सुनते हैं गुरुजी, चाहे दो मिनट सुने, और आपके प्रवचन सुनने से गुरुजी हमारे मन को बड़ी शांति मिली है। इसके लिए मैं आपका बार बार धन्यवाद करना चाहती हूँ गुरुजी, और आपके चरण स्पर्श करना चाहती हूँ गुरुजी।
खुश रहिए। अभी अंदर बैठेंगे तो मिल लीजिएगा।
धन्यवाद गुरुजी।
खुश रहिए।
गुरुजी आपके चरणों में कोटि कोटि नमन प्रणाम।
जी
गुरुजी आपकी कृपा से बस तो सब कुछ बहुत कुछ है, बस यही कृपा बनी रहे प्रभु जी। गुरुजी मैं आप पहली बार आई हूँ और तुम्हारी चरणन में मेरे परिवार से सभी आते रहें, बस आपकी कृपा इतनी ही बनी रहे। और गुरुजी ए मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा कीजिए, ए मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा की, हूँ अधम आधीन असरण अब शरण में लीजिए, ए मेरे गुरुदेव करुणा सिंधु करुणा की।
बिल्कुल, भगवान सुखी रखें। सुंदर,
बोल गुरुदेव बाबा की जय।
बहुत सुंदर। खुश रहिए, खुश रहिए। हाथ।